Hi friends, welcome channel fact Ganesha. तो दोस्तों, घर की उत्तर पूर्व दिशा में भूल कर भी ना रखे ये चीजें, रिश्तों में पड़ेगी खटास, होंगे आप कंगाल। जी हाँ दोस्तों, बात करें दोस्तों, घर की उत्तर पूर्व दिशा बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है। vastushashra में उत्तर पूर्व यानी कि ईशान कोण को काफी बताया गया है। जी हाँ दोस्तों, इस दिशा में देवी देवता का वास करते हैं, इसलिए किसी भी चीज को रखने से पहले यह जानना जरूरी है कि इसका फर्क जीवन पर अच्छा होगा या बुरा होगा। तो चलिए जानते दोस्तों कि उत्तर पूर्व दिशा में किन चीजों को ना रखे। तो दोस्तों, ये जानने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, बेल आइकन प्रेस करके ऑल बटन पर क्लिक जरूर करें। तो चलो शुरुआत करते हैं वीडियो से। तो दोस्तों नंबर एक, उत्तर पूर्व दिशा में ना रखे इलेक्ट्रॉनिक चीजें। जी हाँ, vastushashra के अनुसार ईशान कोण में इलेक्ट्रॉनिक सामान नहीं रखना चाहिए। दोस्तों इसमें फ्रिज, कूलर, वॉशिंग मशीन जैसे उपकरण नहीं रखना चाहिए, क्योंकि ये चीजें गर्मी उत्पन्न करती है, जिस कारण रिश्तों में किसी न किसी तरह की अनबन हो सकती है। तो दोस्तों ये अवश्य ध्यान रखें। तो दोस्तों नंबर दो, उत्तर पूर्व दिशा में ना रखे जूते चप्पल। vastushashra के अनुसार घर की उत्तर पूर्व दिशा में जूते चप्पल भी नहीं रखना चाहिए, क्योंकि उनकी गंदगी ये दिशा दूषित हो जाती है। दोस्तों इससे महालक्ष्मी के साथ अन्य देवी देवता का आशीर्वाद नहीं मिलता है। ऐसे में धन आगमन की समस्या उत्पन्न होती है, जो आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों ये अवश्य ध्यान रखें। तो दोस्तों उत्तर पूर्व दिशा में ना रखे भारी सामान। जी हाँ, उत्तर पूर्व दिशा में भारी सामान चीजें बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए। इस दिशा में किसी भी तरह की मशीन या फिर फर्नीचर जैसे भारी सामान नहीं रखना चाहिए। तो दोस्तों ये अवश्य ध्यान रखें। तो दोस्तों नंबर चार, उत्तर पूर्व दिशा में न बनाए सीढ़ी। दोस्तों ईशान कोण में सीढ़ियां भी नहीं बनवानी चाहिए, क्योंकि इससे vastudosh उत्पन्न होता है, जो आगे चलकर आर्थिक तंगी का कारण बनता है। तो दोस्तों ये अवश्य ध्यान रखें। तो दोस्तों नंबर पाँच, उत्तर पूर्व दिशा में न बनवाए शौचालय। दोस्तों उत्तर पूर्व दिशा यानी कि ईशान कोण में शौचालय न बनाए, इससे घर में नेगेटिव एनर्जी तेजी से आने लगती है, जो घर में रहने वाले लोगों को तरक्की में रुकावट बना सकती है। तो दोस्तों ये बात अवश्य ध्यान रखें। दोस्तों vastushashra के अनुसार घर की उत्तर पूर्व दिशा में मंदिर बनवाना बहुत ही शुभ माना जाता है। इससे अलावा दोस्तों इसके अलावा इस दिशा में भगवान कुबेर की तस्वीर या मूर्ति रखना शुभ माना जाता है। दोस्तों अगर आप पेड़ पौधे लगाना चाहते हैं तो मनी प्लांट, तुलसी जैसे पौधे लगा सकते हैं। दोस्तों इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा आती रहती है। तो दोस्तों ये बात अवश्य ध्यान रखें और इसको फॉलो जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों आपकी वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा और कमेंट्स में जय श्री महालक्ष्मी नमः अवश्य लिखिएगा। धन्यवाद।